Hello everyone, welcome back to My Channel. हाजिर हूँ मैं एक न्यू फैंटेसी चाइनीज मूवी की स्टोरी के साथ, जो कि ह्यूमन और डीमन के लव पर बेस्ड है। कहानी काफी इंटरेस्टिंग है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी के स्टार्टिंग में नैरेटर हमें बताता है कि पुराने समय से ही ह्यूमंस और डीमंस दोनों अलग-अलग दुनिया में रहते थे और उनके विचार एक दूसरे से बहुत ही अलग थे। दोनों की दुनिया के कुछ नियम थे जिन्हें अगर वो फॉलो नहीं करेंगे तो उनका पुनर्जन्म नहीं होगा। ये कहानी डीमन ट्राइब की छोटी राजकुमारी से शुरू होती है। सीन शिफ्ट होता है और हमें ह्यूमन वर्ल्ड के एक एम्परर को दिखाया जाता है जो कि दासियों के साथ लुका छुपी खेल रहा होता है। एम्परर एक दासी को पकड़ता है, तभी एक काला दुपट्टा उसके पास से होकर गुजरता है और एम्परर उसकी खुशबू की ओर खींचा चला जाता है। उसे एक पैर महसूस होता है, पर जब वो अपनी आंखों से पट्टी उतारता है तो वहां कोई नहीं होता। अचानक पीछे से एक मधुर आवाज आती है और वो पीछे पलट कर देखता है। पीछे एक बहुत खूबसूरत लड़की होती है जिसके सर पर हॉर्न्स होते हैं, जिसका मतलब ये था कि वो एक डीमन है। एम्परर उसे देखकर बहकने लगता है। तभी एक सोल्जर गिरता पड़ता वहां आता है और कहता है कि हम पर हमला हुआ है। तभी एक कपड़ा उड़ता हुआ आता है और उस सोल्जर को खींचकर बाहर ले जाता है। यहाँ एंट्री होती है हमारी मेन फीमेल लीड की, जिसका नाम बाई है, जो डीमन प्रिंसेस है, और जो डीमन गर्ल एम्परर के साथ थी उसका नाम रेमो है और ये दोनों सिस्टर्स हैं। बाई यहाँ पे रेमो को वापस अपने साथ डीमन वर्ल्ड में ले जाने के लिए आई होती है। तभी एम्परर अपने सोल्जर्स को बुलाता है। सोल्जर्स आ जाते हैं। बाई उनसे फाइट करके उन सभी का सफाया कर देती है। वो एक स्वार्ड एम्परर की ओर फेंकती है। एम्परर अपनी आंखें बंद कर लेता है, पर बाई ने वो स्वार्ड अपनी बहन की ओर फेंकी थी। रेमो स्वार्ड को पकड़कर पिघला देती है, जिसे पता चलता है कि उसके पास आग की शक्ति है और बाई के पास पानी की। ये सब देखकर एम्परर वहां से उठकर भाग जाता है। बाई रेमो से फाइट करती है और उसे कहती है कि तुम्हें इस तरह ह्यूमन वर्ल्ड में नहीं रहना चाहिए। माँ ने तुम्हें वापस बुलाया है, अगर तुम नहीं चलोगी तो मैं तुम्हें जबरदस्ती यहाँ से ले जाऊंगी। इस पर रेमो अपने Dragon फॉर्म में आ जाती है, तो बाई भी Dragon फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। दोनों आसमान में जाकर लड़ने लगते हैं। बाई रेमो पर भारी पड़ रही होती है, तभी बिजली कड़कती है और बाई को लग जाती है, जिससे बाई घायल होकर नीचे एक टेम्पल में आ गिरती है और मौका पाकर रेमो वहां से भाग जाती है। अगली सुबह एक लड़का जिसका नाम हॉन्जी होता है वो टेम्पल में आता है। वो टेम्पल के सारे काम किया करता था। वो जैसे ही टेम्पल के अंदर जाता है वहां उसे एक गड्ढा दिखता है जो कि बाई के गिरने से बना था। तभी उसे पानी के बुलबुले की आवाज आती है और वो पानी के कंटेनर की तरफ चला जाता है। वो एक डंडा उठाकर जैसे ही पानी में डालता है बाई बाहर निकल जाती है और उड़कर बुद्धा के स्टैचू पर जाकर बैठ जाती है। बाई के हॉर्न्स देखकर हॉन्जी डेमन डेमन कहता हुआ बाहर की ओर भागता है, पर बाई उसे कपड़े से बांध कर उल्टा लटका देती है। हॉन्जी कहता है कि मुझे जाने दो। बाई उसे पूछती है कि तुम कौन हो, क्या तुम्हें मेरी बहन ने यहाँ भेजा है? वो भगवान का नाम लेकर डीमन भगाने का मंत्र पढ़ने लगता है। तभी बाई पानी का बुलबुला बनाकर उसके फेस को पानी से कवर कर देती है। फिर पानी उसके फेस से हटाकर उससे उसके बारे में पूछती है, तो वो डर कर उसे बताता है कि वो हॉन्जी है और वो टेम्पल का हैंडीमैन है। वो उसे पूछती है कि टेम्पल में हैंडीमैन का क्या काम है। वो बताता है कि वो अनाथ है और वो मास्टर के साथ बचपन से यहीं रहता है। कुछ दिनों में वो मॉन्क बन जाएगा। बाई उससे पूछती है कि बाकी लोग कहाँ गए। हॉन्जी बताता है कि मास्टर तीन साल पहले मर गए और उसके सीनियर सिटी के फेस्टिवल में गए हैं। वो जड़ी बूटियां लेने पहाड़ पर गया हुआ था और अभी वापस लौटा है। बाई उसे डरा हुआ देखकर मजे लेते हुए उसे और भी डराती है। वो उसे कहती है कि तुम्हारी स्किन बहुत अच्छी है, तुम्हारा मीट बहुत ही स्वादिष्ट होगा। इतना कहकर वो हंसने लगती है और हॉन्जी डरने लगता है। थोड़ी दूर पर एक रेवन इन सारी बातों को देख रहा होता है और वो उड़कर रेमो के पास पहुंचता है और एक डीमन में कन्वर्ट होकर रेमो को बाई और हॉन्जी के बारे में बताता है और कहता है कि वो तुम्हें ढूंढ रही है। इस पर रेमो उसे बाई को रोकने के लिए कहती है। इस पर वो उसे रोकने के लिए निकलता है। तभी वहाँ क्यूनिंग आता है जो कि ह्यूमन वर्ल्ड का प्रिंस होता है। वो रेमो के जख्म को देखता है और कहता है कि ये मेरी गलती है। फिर वो बताता है कि वो एक ह्यूमन और डेमन का वर्ल्ड बनाकर उस पर राज करना चाहता है और वो रेमो को अपनी रानी बनाएगा, पर इसके लिए एम्परर को मारना पड़ेगा। रेमो क्यूनिंग से प्यार करती है, इसीलिए वो उस दिन एम्परर को मारने गई थी, पर बाई ने आकर उसका प्लान खराब कर दिया था। इधर बाई हॉन्जी को बांधकर एक बोट के पास ले जाती है। हॉन्जी उसे पूछता है कि तुम कौन हो और मुझे कहाँ लेकर जा रही हो। बाई उसे अपना नाम बताकर उसे अपनी बहन के बारे में बताती है। वो कहती है कि मैं शहर जाऊंगी और अपने बहन को ढूंढूंगी। हॉन्जी कहता है कि तुम्हारी बहन से मेरा क्या लेना देना, तुमने मुझे क्यों बांध रखा है। बाई कहती है कि अगर मुझे रास्ते में भूख लगेगी तो मैं तुम्हें मारकर खा जाऊंगी। बाई बोर्ड के आगे बैठ जाती है। रात हो जाती है। बाई बोर्ड के आगे बैठकर गाना गा रही होती है। तभी उसे कुछ घिसने की आवाज आती है। वो पीछे जाकर देखती है तो हॉन्जी अपने हाथ के बंधन को खोलने के लिए उसे रगड़ रहा होता है। बाई उसे पूछती है कि तुम क्या कर रहे हो। हॉन्जी डर जाता है। बाई कहती है कि अगर तुम ऐसा करोगे तो मुझे तुम्हें जल्द से जल्द खाना पड़ेगा। ये नेचर का नियम है कि डीमंस ह्यूमंस को खा जाते हैं। हॉन्जी कहता है कि तुम डीमंस अलग हो, हम ह्यूमंस अलग हैं। बाई पूछती है कि हमारे बीच क्या अलग है। हॉन्जी कहता है कि हम प्यार कर सकते हैं, तुम प्यार नहीं कर सकते।
बाई पूछती है कि ये प्यार क्या होता है। हॉन्जी कहता है कि प्यार माफ कर देना होता है, प्यार से सब कुछ पॉसिबल है, प्यार से सब कुछ बदल जाता है, प्यार से भगवान भी मिल जाते हैं। इस पर बाई उसके हाथ से बंधन खोल देती है। इसके बाद वो लोग इंपीरियल सिटी पहुंच जाते हैं। हॉन्जी ने इंपीरियल सिटी पहली बार देखी थी। वो चारों ओर देखता है, चारों तरफ प्रोस्टिट्यूट्स होती हैं। हॉन्जी बाई से पूछता है कि क्या तुम्हारी बहन यहीं पर है? बाई कुछ नहीं कहती। थोड़ी देर में दो बच्चे दिखाई देते हैं, जिसे बाई अपने जादू से अपने वश में कर लेती है और उन्हें हॉन्जी को दिखाकर कहती है कि ये मेरा खाना है, तुम इस पर नजर रखना। वो दोनों बच्चे हॉन्जी के पीछे पीछे चल देते हैं। कुछ देर बाद दोनों बच्चे हॉन्जी को एक कमरे में डाल देते हैं। वहां उसे कुछ लड़कियां सेड्यूस करने लगती हैं। इधर छोटा बच्चा हॉन्जी को एक कमरे में लेकर जाता है, जहां एक बूढ़ी औरत होती है। वो बूढ़ी औरत बाई को पहचान जाती है। अगले सीन में बाई खाना खा रही होती है और उसे रेमो के बारे में पूछती है। बूढ़ी औरत कहती है कि जो इंफॉर्मेशन तुम्हें चाहिए उसके लिए तुम मुझे क्या दे सकती हो। इस पर बाई एक बर्फ का तीर उसके सर पर मारती है और हमें पता चलता है कि वो लेडी एक फॉक्स लेडी है। अब फॉक्स लेडी डर के मारे बताना शुरू कर देती है कि डेढ़ महीने पहले रेमो इंपीरियल सिटी आई थी और वो यहाँ किसी से मिली और उसे उससे प्यार हो गया। बाई पूछती है कि वो कौन है। फॉक्स लेडी कहती है कि मुझे उसका नाम नहीं पता, पर वो एक प्रिंस है और उसने किंग बनने के लिए अपने सारे भाई बहनों को मार डाला है। इतना कहकर फॉक्स लेडी बाई पर हमला कर देती है, जिस पर बाई वहां से भागती है। फॉक्स लेडी एक हट्टे कट्टे बंदे को उसके पीछे भेजती है। इधर हॉन्जी की आंखें खुल जाती हैं और वो अपने चारों तरफ सांप ही सांप देखता है, यानी कि जो लड़कियां उसे सेड्यूस कर रही थी वो भी डीमंस ही थी। हॉन्जी डरकर वहां से भागता है तो उसे चारों तरफ डीमंस ही डीमंस नजर आते हैं। इधर बाई मोटे आदमी से लड़ रही होती है, तभी उसे हॉन्जी दिखता है और वो हॉन्जी को बचाने के लिए डीमंस पर वार करके उन्हें मार देती है। फिर वो मोटे आदमी पर भी वार करके उसे भी मार देती है, पर यह सब करने से उसकी ताकत बहुत ही कम हो जाती है और वो कमजोर फील कर रही होती है। तभी फॉक्स लेडी आकर उन पर हमला करती है तो हॉन्जी उसे लेकर पानी में कूद जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम एम्परर को देखते हैं। उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब होती है। एम्परर को लगता है कि अब वो बचेगा नहीं, इसीलिए वो अपनी वसीयत लिखने के लिए मंत्री से पेपर्स मांगता है और उस पर साइन करके मर जाता है। प्रिंस क्यूनिंग और बाकी सभी लोग उसकी वसीयत का इंतजार करते हैं। तभी मंत्री आता है और वसीयत सुनाता है कि किंग का एक बेटा जिसे उन्होंने टेम्पल के बाहर रख दिया था, उसके चेस्ट पर आधे चांद का निशान है, उसे ढूंढो और उसे ही यहाँ का एम्परर बनाया जाएगा। इधर हॉन्जी बाई को अपने कंधे पर लाद कर इंपीरियल सिटी जाता है। वहाँ सभी लोग उसे भिखारी समझ रहे होते हैं क्योंकि पानी में गिरने से उनकी बॉडी से बदबू आ रही होती है। हॉन्जी बाई को लेकर एक खाली पड़े घर में जाता है। वहां पर वो उसको सुला देता है। बाई की हालत बहुत खराब होती है तो हॉन्जी अपने दांत से अपनी उंगली काट कर अपना खून बाई को पिलाता है।
बाई उस खून को पीती है, उसके अंदर थोड़ा ताकत आती है और वो अपने Dragon फॉर्म में आकर उसके साथ सो जाती है। सुबह जब बाई की आंखें खुलती है तो हांजी वहाँ नहीं होता। वो बाहर जाकर देखती है तो हांजी कुछ मॉन्क के साथ मिलकर बच्चों को खाना खिला रहा होता है। बाई बाहर जाती है और हांजी से पूछती है कि ये सब कौन है। हांजी उसे बताता है कि ये मेरे सीनियर्स हैं जो इंपीरियल सिटी फेस्टिवल में आए थे। ये अनाथ बच्चों को खाना खिला रहे हैं। वो खाना लाकर बाई को भी देता है। बाई उसे टेस्ट करती है तो उसे अच्छा नहीं लगता और वो उस खाने को फेंक देती है। कुछ बच्चे आकर उस खाने को उठाकर खाने लगते हैं तो मॉन्क आकर बाई को समझाते हैं कि अनाथ बच्चों के लिए ये खाना बहुत महत्वपूर्ण है। मॉन्क बाई का शुक्रिया अदा करता है कि उसने हांजी की जान बचाई थी। बाई उठकर अंदर कमरे में चली जाती है। तभी उस जगह पर क्यूनी के सोल्जर्स हमला कर देते हैं और कहते हैं कि हमें एक ऐसे मॉन्क की तलाश है जिसके चेस्ट पर आधे चांद का निशान हो। सारे सोल्जर्स उन्हें पीट पीट कर सभी मॉन्क लड़कों के चेस्ट को चेक करने लगते हैं। इतने में बाई वहां आती है और अपने सुपर पावर का यूज करके उन सोल्जर्स को वहां से भगा देती है। गांव वाले उसके हॉर्न्स को देखकर समझ जाते हैं कि वो डीमन है और उसे डरने लगते हैं। तो बाई वहां से चली जाती है। रात हो जाती है। बाई कमरे में उदास बैठी होती है। तभी हांजी वहां आता है और कहता है कि आज लाइट फेस्टिवल है, चलो मैं तुम्हें घुमा कर लाता हूँ। इधर फॉक्स लेडी क्यूनिंग और रेमो के पास पहुंची होती है। क्यूनिंग उसे गोल्ड देता है और उसे ब्रॉथल में हुए इंसिडेंट के बारे में पूछता है। वो उसे ये भी पूछता है कि क्या तुम किसी ऐसे बंदे को जानती हो जिसके चेस्ट पर आधे चांद का निशान हो। फॉक्स लेडी गोल्ड देकर सारी बातें बता देती है। वो बताती है कि एक बंदा बाई के साथ आया था और उसके चेस्ट पर ब्रॉथल की लड़कियों ने आधे चांद का निशान देखा था। फॉक्स लेडी के इतना बताने पर क्यूनिंग उसे तलवार से मार देता है। रेमो अब रेवन डीमन से कहती है कि तुम जाओ और उस बंदे का कटा हुआ सर लेकर मेरे पास आओ। रेमन डीमन बोलता है कि बाई उसके साथ होगी। रेमो कहती है कि बाई को भी मार देना। रेवन डीमन वहां से उन्हें मारने के लिए निकलता है। बाई और हांजी लाइट फेस्टिवल में होते हैं। हांजी एक जगह पर लैंप खरीदने जाता है। वहां दुकानदार उसे बताता है कि लैंप खरीदने के लिए उसे पहेलियों का आंसर देना पड़ेगा। वो पहली पहेली का आंसर देता है पर वो दूसरी पहेली का आंसर नहीं दे पाता, जिसकी वजह से बाई नाराज होकर बाहर निकल आती है। हांजी उसके पीछे पीछे जाता है पर बाई भीड़ के ग्रुप के साथ आगे निकल जाती है और हांजी को लगता है कि उसने बाई को खो दिया और वो फिर सैड हो जाता है। तभी बाई उसके पास आती है और वो बाई को देखकर खुश हो जाता है। तभी अचानक आसमान में आतिशबाजी होती है, जिसे देखकर बाई खुश हो जाती है और वो हांजी को लेकर आसमान में उड़ जाती है। वो दोनों खुशी से आसमान में उड़ रहे होते हैं।
थोड़ी देर बाद वो एक छत के ऊपर बैठकर बातें करते हैं। हॉन्जी उसे उसकी बहन के बारे में पूछता है तो वो उसे अपनी बहन के बारे में बताती है। फिर वो हॉन्जी से उसके बारे में पूछती है तो हॉन्जी उसे बताता है कि उसे कोई टेंपल के बाहर छोड़कर चला गया था, तब से वो मास्टर के साथ ही रहा है। उसकी बातें सुनते सुनते बाई उसके कंधे पर सर रखकर सो जाती है। सुबह बाई और हॉन्जी जब उठते हैं तो देखते हैं कि सारे गांव के लोगों को रेमन डीमन ने मार डाला है। रेमन डीमन हॉन्जी पर भी हमला करता है, जिस पर बाई अपने स्नो पावर से रेमन डीमन को मार देती है। रेमन डीमन मरते मरते ये बताता है कि हॉन्जी यहाँ का होने वाला एम्परर है और उसे क्यूनिंग मारना चाहता है। वो उसकी बहन के बारे में भी उसे बताता है। हॉन्जी को जब पता चलता है कि उसके साथियों को भी रेमो ने मरवा दिया है तो वो बाई पर बहुत गुस्सा हो जाता है और वो उसे कहता है कि तुम मुझे भी खा जाओ। बाई ये सुनकर वहां से चली जाती है। लोग उससे डरकर भाग रहे होते हैं। वो उसी छत पर जाकर बैठती है जहां वो हॉन्जी के साथ बैठी थी और उन पलों को याद करती है जो उसने हॉन्जी के साथ बिताए थे। इधर हॉन्जी भी अपने टेम्पल लौट आया होता है और उसे भी बाई की बहुत याद आ रही होती है। इधर क्यूनी को पता चलता है कि रेमन डीमन मारा जा चुका है। वो बहुत ही गुस्सा हो जाता है। रेमो उसे बात करने की कोशिश करती है तो वो उसे दूर रहने के लिए कहता है। रेमो कहती है कि ऐसा मैं क्या करूं कि आपका गुस्सा शांत हो जाए। तो वो कहता है कि तुम बाई को जाकर मार दो और हॉन्जी को भी। क्या तुम अपनी बहन को मार पाओगी? रेमो कहती है कि हाँ। तभी बाई भी उसके पैलेस पर आकर हमला कर देती है और सोल्जर्स को मारने लगती है। तब तक क्यूनिंग बाहर निकलता है। वो क्यूनिंग का गला पकड़कर पूछती है कि मेरी बहन कहाँ है। तभी रेमो आकर उस पर हमला करती है। फिर दोनों बहनों में फाइट स्टार्ट हो जाती है। दोनों Dragon फॉर्म में कन्वर्ट होकर खूब लड़ाई करती हैं। तभी हॉन्जी वहां आता है तो रेमो हॉन्जी पर भी हमला कर देती है। बाई रेमो को मारने की कोशिश करती है तो हॉन्जी उसे कहता है कि तुम अपनी बहन को मत मारो। तभी क्यूनिंग आता है और रेमो को गले लगाता है। फिर अचानक वो उसे स्वाड से स्टैब कर देता है। वो बाई से कहता है कि तुम अगर मेरा साथ दो और हॉन्जी को मार दो तो मैं तुम्हें ह्यूमन और डीमन दोनों वर्ल्ड की रानी बनाऊंगा। बाई उसकी इस बात पर एग्री नहीं होती तो क्यूनिंग उसे भी तलवार से मारने जाता है, पर हॉन्जी बीच में आ जाता है, जिससे हॉन्जी की मौत हो जाती है। बाई गुस्से में आकर तलवार को बर्फ से जमा कर क्यूनिंग को भी जमा देती है और फिर उसे तोड़ देती है, जिससे वो भी खत्म हो जाता है। सीन शिफ्ट होता है और 300 सालों के बाद बाई छोटे बच्चों को यही कहानी सुना रही होती है। ये कहानी सुनाने के बाद जब वो बाहर निकलती है तो उसे एक लड़का दिखाई देता है जो बिल्कुल हॉन्जी की तरह ही दिखता है। शायद हॉन्जी 300 सालों बाद पुनर्जन्म लेकर बाई के लिए दोबारा आया था। इस तरह दोनों 300 सालों बाद एक बार फिर से मिल जाते हैं।
यही ये स्टोरी एंड होती है। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.